नमस्ता दोस्त मैं आपका दोस्त महोज 12 जनियम से आज हम लोग एक बहुत ही हाली सेक्लेंट प्लांट के बारें बात करेंगी यह बहुत ही सुंदर और लोकियर प्लांट है इसमें आपको बहुत सारे चुलो के रगों का आप्षम बिल जाता है यह जो प्लांट आप देख जाता है इसको सेविया मीनी कहा जाता है या कि इसको क्राउन आफ थ्रोन भी कहा जाता है यह एक काटेतार पौधा रहता है इस पर बहुत सुंदर फूल आते हैं आप आज हम लोग इसकी केर की बात करेंगे उससे पहले आपसे निवेजन है कि अगर आप वहमारी वीडियो को पसंद आती है तो आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए किजी हमारी वीडियो कमिन कीजी हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को देद के दिए ताकि हमारी अनने वाले वीडियो की नौ्टिस्टिशन आपको सबह Watson आपको अब और अक declining बात करते हैं इसके रख रख आपके बादे में दोसरे ये ये जो पौधा आप देख रहे हैं ये तो आम थोन का पौधा है कि ये ये काटेदार पौधा होता है इसमें बहुत सुन्दर फूल आते हैं एक सेक्विलेंट पैनियर प्लांट है इए एक बार लगाने के बाद सालों साइज सकता है बीना किसी एक के इसमें दू तरह की वडाइटी आती है एक बडाए पत्य Catholics उल्य जिसके फूलों का साइज भी बडा होता है कि मैं कि इसके बड़े पतलते हों इसके फूलों में जी बढ़े हैं आप अब बढ़ा होता है और एक मिनियेचर वाराइटी आती है इसके फूर्टों को साइज देखे छूटे- जैसरी में चोटा सोड्म काकई से इसी इसके घृत हैं वह कि इसीड़े बहुत हैं अब बात करें सतरें इसके वाइड-में लगाए ताकि इसमें पानी नर्व के इसके स्वाइल मिक्स में आप 30% 30% 30% 30% खाज देखर बनाएं अब बात करते हैं संलाइट की तो आप इसको फुल संलाइट में या ऐसे जगह पर रखे सकते हैं जहां पर पूरे दिन की दूब इसको च्छन कर मिलें दूब जगह पर यह पौधा बहुत ही अरांग चलेगा आप बात करते हैं इसको पानी कैसे दें तो इस पौधें को बहुत ज्यादा पानी की आफशक्ता नहीं होती है क्योंकि यह एक सेक्विलेंट ब्लांट है इसके तनों में पानी का पानी स्टोर रहता है इसको पानी तभी दें जब इसकी कि ऊपर की मट्टी के लिए चार इस तक सूख जाए अब बात करें फटलाइजर की तो आप इसको ज्यादा फटलाइजर की तो नहीं होती है आप साल में दो बार इसको वर्मी कंपोस्ट या शड़ी कोई गुबर इखाद दे सकते हैं और 20-20 में एन पेकिल नहीं नहीं नह बात करते हैं तो इसको बहुत ही असानी से कटिंग से गुरू किया जा रखता है इसकी छोटी से बड़ी सबी कटिंग गुरू हो जाती है इसी कटिंग ग्रू करते समय बस यह ध्यान रखते तक की कटिंग को पहले और गश्य समय यह ध्यान रखें कि इसकी कटिंग को पहले उसे चार जिन सुखने के लिए रख दीजिए फिर रितीवी मिटी में ग्रो कीजिए अग्टिंग लगाने के बाद आप ध्यान रखना है कि इसकी कटिंग को धूप में ही रखना है छाएंदार जगहर पर अब बात करते हैं अगर आपके पौधे में फूल नहीं आ रहे हैं तो आप इसकी नीचे की पत्तियों को हटा दीजिए अधे पर से काट दीजिए जिते इसमें नई ग्रोथ शुरू हो जाएगी और आपके पौधों पर फूल आने दो लगेंगे या तो आप उपर से इसको ट्रिम कर दीजिए या कि यहां से इसको आप पिंच कर देंगे तो नई ग्रोथ चालू जाएंगी और नई नई सूर्स आएंगी तो उसमें फ्लावरिंग आएंगे या तो इन पत्तों के यहां पेसे आधे पे तकार दीजिए या फिर इस तरह करेंगे तो यह तूट जाएंगे इस तरह नीचे के पत तो आप बस इन कुछ चोटी-चोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे आपका पौदा हमेशा फ्रस्त रहेगा अब फूलो फूल देता रहेगा तो आज की वीडियो यहीं बस हमाप्त करते हैं फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में किसी अन्य पॉजिंगा उसकी के बारे अमचम बात करने के लिए तब तक के लिए अन्य वीड़ां दोस्तों एपक गाड़्निक में घज एम झाल शबत्स लोग्माः नहीं हमाने को बाल समय हुआ। में खाम पूवाई ए्याओाद। झाल सक्ष्ट्टू जाल उडर गिर्म संट्प्राइब ये नहीं हम ऑप्रज़ और नहीं हम इन्याम प्रम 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 झाल, झाल, झाल